श्री महालक्ष्मी नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको महालक्ष्मी व्रत के बारे में जानकारी दूंगा। देखो, साल का ये सबसे बड़ा व्रत है, माता लक्ष्मी का ये व्रत है। यह व्रत 16 दिन चलता है। बहुत से उसी दिन को यानी लास्ट अष्टमी को, अश्विनी मास की कृष्ण पक्ष की जो अष्टमी आती है उस दिन जीवित पुत्र का व्रत और महालक्ष्मी का व्रत होता है। उसी दिन सुबह धागा बांधते हैं और शाम को खोल देते हैं। लेकिन ज़्यादातर लोग 16 दिन धागा बांध के रखते हैं और 16 दिन माता की पूजा करते हैं। नियमित रूप से प्रतिदिन एक एक कमलगट्टा माता के सामने चढ़ाएं। देखो, पुत्र धन प्राप्ति के लिए हम माता को वैसे ही प्रसन्न करते हैं, लेकिन जब स्वयं माता के दिन आ रहे हैं तो उससे बड़ी बात और क्या हो सकती है, इससे बड़ा अवसर हमारे लिए क्या हो सकता है। नियमित रूप से 16 दिन रोटी पर गुड़ रखें, काले तिल रखें, दुर्वादल रखें, थोड़ा सा हल्दी का टीका लगाएं और गौ माता को जा कर के खिला दीजिए अपनी इच्छा बोल करके। ऐसा करने से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। दूसरा उपाय, प्रतिदिन माता के सामने एक पीली कौड़ी और एक कमल गट्टा आपको चढ़ाना है और लास्ट के दिन ये सभी तिजोरी में रख दें। साथ ही दिन को पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है वह महिलाएं एक पीली कौड़ी कमर में बांधें, इससे संतान की प्राप्ति होती है। साथ ही जिनको नौकरी में परेशानी आती है, जॉब नहीं लग पाती है, धन जाता है वो वापस नहीं आता, तो उनको इसमें से एक पीली कौड़ी हमेशा अपने जेब में रखनी चाहिए, पीले कपड़े में बांध करके। इससे कार्य बनने शुरू हो जाएंगे और आपको सफलता मिलेगी। बहुत ही प्रभावशाली और चमत्कारी उपाय। प्रतिदिन माता लक्ष्मी के सामने आपको दीपक जलाना है और श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करें। सफ़ेद मिठाई माता लक्ष्मी को समर्पित करें। केसर और इलायची रख करके मिठाई पर माता लक्ष्मी को समर्पित करें। प्रतिदिन आप अगर ये उपाय करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। साथ ही पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा आपको जरूर करनी है। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न हो जाती हैं और मनवांछित फल प्रदान करती हैं। इन 16 दिनों में 9 राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। प्रतिदिन माता लक्ष्मी के सामने दीपक जलाएं, पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं, भगवान विष्णु, भगवान शिव और तुलसी माता के सामने दीपक जलाएं। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। गौ माता के मस्तक पर टीका लगाएं, उनके मस्तक पर हाथ रख करके अपनी इच्छा बोलें और साथ ही गौ माता को मीठा खिला करके आएँ, गौ माता की परिक्रमा करें और गौ दूध से माता लक्ष्मी को भोग लगा करके वह जरूर पिए। माता के सामने केले के फल रख करके आप सिंगाड़ा रख करके माता की पूजा करें और वो जरूर खाएं। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, इन दिनों में कई राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, जैसे मेष राशि है, मिथुन राशि है, कर्क राशि है, सिंह राशि है, कन्या राशि है, तुला राशि है, धनु राशि है, मकर, कुंभ और मीन राशि। ये राशियां हैं जो इन दिनों में बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं।
उपाय सभी राशि वाले करें, सभी की मनोकामना पूरी होगी। साल का सबसे बड़ा व्रत कह सकते हैं। यह व्रत पांडवों ने भी रखा था, माता कुंती ने भी ये पूजा की थी, तो उनकी भगवान ने रक्षा की, भगवान कृष्ण ने साक्षात उनकी रक्षा की थी। तो जिनकी भी परेशानी आ रही है, आपके लिए बहुत ही अच्छा अवसर है, आपको ये उपाय जरूर करना है। इन दिनों में शुद्धता का विशेष रूप से ध्यान रखें, पवित्रता का ध्यान रखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी।